आतंकी फंडिंग के मामले में एनआईए ने एक बार फिर से PFI के दर्जनों ठिकाने पर छापेमारी की। इस दौरान सात राज्यों से सौ से ज़्यादा लोगों को फिर से गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें कि पिछले सप्ताह ही एनआईए और ईडी की टीम ने छापेमारी कर सौ से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार किया था, जिसके बाद पूछताछ में अहम खुलासे हुए और उन्हीं खुलासों के आधार पर आज एक बार फिर से एनआईए ने छापेमारी की और 100 से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार किया है। इस सिलसिले में दिल्ली, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, बिहार सहित सात राज्यों में छापेमारी की खबर मिल रही है। हालांकि अभी आधिकारिक तौर पर यह नहीं बताया गया है कि कुल कितने राज्यों में कितने जगहों पर छापेमारी की गई है, लेकिन ये पुख्ता खबर है कि 100 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बता दें कि एनआईए ने हाल ही में जानकारी दी थी कि PFI के सदस्यों द्वारा गिरफ्तार सदस्यों ने खुलासा किया था कि देश के भटके हुए मुस्लिम युवाओं को लश्कर तैयबा, आईएसआईएस और अन्य आतंकी संगठनों में ज्वाइन कराकर उन्हें ट्रेनिंग देकर देश के खिलाफ माहौल बिगाड़ने का काम किया जा रहा था। उसी पर रोक लगाने के लिए, देश में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए आज एक बार फिर से एनआईए ने देश के विभिन्न राज्यों में छापेमारी करके 100 से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार किया है। ये वही लोग हैं जिन्होंने शाहीन बाग में पिछले वर्षों प्रदर्शनकारियों को फंडिंग की थी। ये वही लोग हैं जिन्होंने बिहार के पटना में और अन्य जगहों पर नए युवाओं को ट्रेनिंग देकर आतंक फैलाने की कोशिश की थी। अब इन पर शिकंजा कस गया है और जल्द ही वो तमाम देशद्रोहियों को पकड़ा जाएगा और सलाखों के पीछे धकेल दिया जाएगा ताकि देश में शांति व्यवस्था कायम रह सके। बने रहिए Mobile news 24 के साथ ऐसे तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए।